हलो गाईज, वेलकम टूरियल का पैक्ट्स और कैसे आप सब लोग तो गाईज, आज हम बात करेंगे हॉन्डाई के न्यूली लॉंच प्रोड़क्ट हॉन्डाई एक्स्टर के बार सो फाइनली इस कार की बुकिंग स्टार्ट हो गई है और आप 11,000 रुपीज देके इस कार की बुकिंग करा सकते हैं होंड़ी ने ये कार, माइक्रो SUV सेग्मेंट या कह सकते हैं, कॉमपेक SUV सेग्मेंट में लाँच करी है तो सीधे-सीधे इस कार का जो कॉंपेटिशन होता है, वो होता है टाटा की पंच के साथ, निसान मेगनाइट के साथ, रिनॉल्ट काईगर के साथ, एन सित्रॉन C3 के साथ करेंटली इस सेग्मेंट को जो कार रूल कर रही है, वो कार है टाटा पंच है एंटाटा पंच नियरली अबाउट 10,000 यूनिट सेल कर रहा है मंतली बेसिस पे सो बहुत ही तफ कंपेटिशन होने वाला है होंडाई एक्सर के लिए तो आज की इस वीडियो में हम दिखेंगे कि होंडाई एक्सर में आपको क्या कैचिजे में होते हैं अगर आपने शनल में नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब टो आवा चैनल विकॉज ऐसा इंफ्रमेटिव कंटेट हम आपकी लिए बनाते रहे हैं सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइजिंग की इस कार का एक्सपेक्टिट प्राइज हो सकता है 6 लैक टू 10 लैक के बीच में जिस प्राइज पे इसकी बाकी कॉंपेटिटर्स कार साथ है ये कार केसरी प्लाटपॉम पे बनी है और इसी प्लाटपॉम पे आपको औरा एंड़ आइटन आती है सो सेफटी पॉइंट प्राइज से ये कार क्या सेफटी डेटिंग अचीव करेगी ये कहना आभी थोड़ा मुश्किल है बात करें इसके एंजिन स्पेसिफिकेशन की, तो करेंटी ये कार 1.2 लिटरिंग इंजिन के साथ आ रही है, बाट हो सकता है, फ्यूचर में आपको इसका 1 लिटर टर्बो इंजिन भी देखने को मिलेगी, ये कार 5 गेर ट्रांस्मिशन के साथ आएगी और इसके साथ साथ आपको पेट्रोल और C&G दोनों फ्यूल आप्शन के साथ मिलने वाली है, जैसे हम सब जानते हैं कि पंच का भी C&G आप्शन मार्केट में जल्दी आने वाला है, तो बहुत ज़्यादा कॉंपेटिशन होने वाला है इन दोनों कारों के बीचे, बात करते हैं हांड़ा एक फैल भी आपटे ऍचाल लग रहा है, अप्राइट के साथ हाती है कार में आपको रूफ्रेल देखने को मिलेगी जो कार को और जदा एशुविश लुप देता है साथ ही साथ और ऍस眉पण देखने को मिलेगी कार के चारों तरफ कार एक पाबर बॉक्सी डिजाइदा अरी आपको 16 इंच के डायमंड के टरलाइबिल देखने को मिलेंगे। साथी साथ इन स्पाइशाउट्स में आपको देखने को मिल रही है स्पोर्टी एक्जॉस्टिप तो हो सकता है कि आपको इस कार में वन लिटर टर्फो इंजिन का ऑप्शन देखने को मिल जाए। आपको क्या लगता है कि ये कार अपने कॉंपेटर्स कार टाटा पज से डिजाइन के मामले में बैटर है या नहीं आप मुझे कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। अब बात करते हैं इस कार के फिज़ेश वैसे तो इस कार के इंटिरियर के अभी तक कोई स्पाइ शौट्स नहीं आए हैं ना ही कम्पनी में इसके इंटिरियर विभील किया हैं। बट हम expect कर रहे हैं इस car में आपको वो साविरी standard feature मिलेंगे जो आपको venue और grand item में मिलते हैं यानि कि इस car में आपको मिलेगा एक fully digital instrument cluster, एक बड़ा सा touch screen, automatic AC control, wireless charger and cruise control बात करें car के safety features की तो ये car आपको 6 airbag option के साथ आईगी इसके साथ साथ आपको इस car में मिलेगा electronic stability control, TPMS, rear parking camera, ABS भी नहीं मिलेगा तो वाइस आपको क्या लगता है कि ये Hyundai का newly launched product competition देपाएगा market में पहले से established हो चुकी cars को like Tata Punch Hyundai का newly launched product कितना successful होता है इस micro SUV के section में ये तो आने वाला time दाएगा इस car की booking साथ हो चुकी है and we are expecting कि ये car September to October के मन तक लोगों को deliver होने लगज़े तो वाइस इस वीडियो में इतना ही, अगर आप को ये वीडियो पसंद आए तो please like this video और अगर अब इस शनल में नए हो तो please subscribe लोग चानल बहुत जल्द ही हम data punch और extra की comparison वीडियो आपके सामने लेके आएंगे तब तक के लिए stay tuned मैं जल्द ही मिलता हूँ आपसे next video झाल झाल